हेलो गाइस आप सभी का स्वागत है आपके अपन योटूब चैनल सन्वाल अज्टेग में दोस्तों हाज हम बात करने हैं सेकावटी उनिसरेटी एक्जाम 2020 की जो आज की सबसे बड़ी इंपोर्टेंट खबर है आपके लिए आपका एक्जाम होगा या नहीं होगा जो न्यूज पेपर में खबर आ चुके उनिसरेटी ने जारी कर दिया गया है आदेश की परमोट ही होंगे लास्ट बार स्टूडेंट है एक्जाम होगा या नहीं होगा प्रक्टिकल एक्जाम का भी नोटिविकिशन आ चुका है और कई स्टूडेंटों ने एक्जाम की मांग की है जब पर्मोट के notification जारी हो गया है उसके बाद में कई studentों ने पर्मोट की मांग की है अब studentों ने क्या क्या कहा और university ने क्या जारी कर दिया है पर्मोट के लिए तो बात करते हैं सबसे important ख़बर की उससे पहले यादि YouTube चैनल पर नए है तो YouTube चैनल को एक बार subscribe कर ले कह रहे हैं वो सभी को आपको बताऊंगा एक एक किस्टे बाइस्टे उससे पहले देख लेते हैं university ने क्या कहा दिया studentों के लिए कोरोना की दूसरी लेहर को देखते हुए सरकार ने बोर्ड विस्विद्धारों की परिक्षा इस्तिकित करके विद्धार्तियों को अगली करक्षा में पर्मोट करने का फैसला किया है आपके लिए ये सबसे बड़ी important चीछ है कि आपको पर्मोट करने का फैसला लिया है जो आज की न्यूस पेपर की खबर है जो सीकर बास करके अंदर यान की सीकर पत्री का जो रास्तान पत्री का के अंदर है एक न्यूस पेपर उसके अंदर आज की अपडेट है विल्कुल भी राइट अपडेट है यह आप न्यूस पेपर में देख भी सकते हैं पर्मोट करने का फैसला ले लिया है सरकार के इस फैसले से चातर वरग में बेचानी हो रहे हैं कि इस फैसले से पर्मोट के फैसले से चातर परेशान हो रहे हैं क्यों परेशान हो रहे हैं क्योंकि पर्मोट में 36% ही marks add होते हैं ये आपके लिए बिल्कूल ही निंदनी ये बात है कि एकजाम में 36% अंक आपको दिये जाएंगे मारक शीट में भी 36% से परसंटेज अंक जुड़ेंगे उसके बाद में है चात्र का वरक का माना है कि परिक्षाई से चात्रों का कह रही है भविश्यत्य होता है इसलिए परिक्षाई करवाई जानी चाहिए चात्रों का सवाल है कि अगर देश में चुनावी ये चुनाव और चुनावी रेलियस अभाव सकती है तो चात्रों को बैसिकल ने धायर्ट करने वाली परिक्षाई क्यों नहीं इसलिए परिक्षाई हराल में उन चाहिए चात्रों का सही कहना है क्योंकि जो भी एक्जाम हो रहे हैं उसके अंदर यदि स्टुडेंट एक्जाम देते हैं और COVID-19 यान की जो भी कोरोना आजाता है और जो चुनाव रही है उसके अंदर कोरोना क्यों नहीं आता है तो चुनाव रही हो सकती है तो एक्जाम क्यों नहीं सोकता ये बड़ी बात है फिर उसके बाहन देख सकते हैं जो परिक्षाऊάλ में objective type person आते हैं UPSC Pre में इतना बड़ा syllabus होता है और परिक्षा 3 गंटे के होती है तो college परिक्षा एक की दिन में 2 या 3 गंटे objective type हो सकती है objective type की मांग की है जो भी question object type से भी question आ सकते है जो 30-30 objective person है दे सकते हैं exam ये उन्होंने मांग की है उसके बाद second है उन्हेंने कैसे समझ आया कि कौन से सिक्षा ले रहे हैं उनका पार्ठे करम क्या है और विदार्ट उन्हें 2 साल में क्या सिका इसलिए परिक्षाई हो तथा promote वाला system है ना अपला ये पूजा वर्मा ने कहा है राज के कला मावित द्याले की girls ने फिर उसके बाद तीसरी girls है जिनका नाम है पूजा चोमाल जो राज के commerce girls में पढ़ती है चात्रों को promote किया जाएगा तो चात्र ने सिरफ पढ़ाई का नुक्सान होगा बलके चात्र पढ़ाई में अच्छे हैं उनको मार्शीट में नंबरों का नुक्सान होगा पर मोट होने वाले चात्रों को के उल्ट 36% यंग मिलेंगे चुनाई भी रैली हो सकती है सोसल डिंग से परिक्षा भी करवाई जा सकती है उसके बाद में next है अधिती चोधरी ने क्या का जो साइन्स कोलेज के अंदर फड़ती है बिना परिक्षा की मुल्यानकन की नहीं हो पाएगा खुद स्टुडेंटों को भी confidence कैसे आएगा इसके लिए सवालों की संक्या कम कर सकते हैं परिक्षा का समय कम कर सकते हैं परिक्षा ना करवाए तो ठीक नहीं है हमें कोरोना से लड़ना है और तता इस्टुडेंटों को बेश्या की ध्यान रखा जाएगा इसकूल अब next जो गल्स है उनका नाम है चैरी सराब जो गल्स कोलेज के अंदर अड़ती है उन्होंने क्या कहा उन्हें का कि स्कूल हो या कोलेज फरिक्षा हर हाल में होनी चाहिए परन्तु पून सावदाने से सुरक्षिया तता ताक कि वर्तमान बयान परस्थितियों से लड़ा जा सके बच्चों का मुल्यान कन्पी हो जाए उनका एक साल खराब हो उन्हें से बच्चाए जीवन वज सिक्षिया दोनों का ही मैत तवयान की इन बच्चों का कहना है कि एक जाम डेफिनेंटली होना चाहिए एक जाम पर मोट से बच्चों का ही नुकसान है क्यों नुकसान है क्योंकि उनके 36% नमबर एड होने वाले है जो भी स्टुडेंट यानकी फैल के लाइक है जो भी सोच रहे हैं कि मैं तो फैल हो सकता हूँ उस्टुडेंटों के लिए बहुत बड़ी खुसगभरी है एक तरह से जो इस्टुडेंट इंटलीजेंट है उनके लिए ये बेहत दुखत कबर है कि उनको पर्मोट किया जाएगा तो ये है जो विस्विद्दाले निने ले चुके है पर्मोट का अगली क्रिश्य में जी फ्रेंट्स तो यहाँ पर देख सकते हैं जो सेकंड नोट पे किसन दे रखा है कि विस्विद्दाले की बैठक 12 माई को पंडीत दे इंद्याल उपादे सेकाउट विस्विद्दाले की अकेडमी काउंसलिंग की मिटिंग 26 अपरेल से बढ़ा कर 12 माई पस्तावित की गई विस्विद्दाले की जो सेक्षनिक उप स्कूल साचीव डाक्टर रवींदर कटेवन बताया कि कोविड-19 की नई गाइडलाइन्स के तैथ मिटिंग की तिति में बदलाव किया जाएगा यान की बारत तारीक को आपको कन्फरम हो जाएगा कि आपको परमोट ही होना है या एक्जाम होगा या क्या होगा युनिसेटी ने तो जारी कर दिया गया है कि परमोट ही होंगे चातर पर अंतु इस्टूडेंट नहीं मान रहे हैं कि उनको एक्जाम होना चाहिए तो दोस्तो आयोफ़ आपको वीडियो पसंदाए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और जो प्रक्टिकल एक्जाम है वो भी डिसाइड होंगे 12 माई को धन्यवाद